नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। माई सेल्फ डॉक्टर अनिल पटेल, चिकित्सा अधिकारी, सामुदायिक स्वास्थ्य, गाजीपुर, उत्तर प्रदेश। आज हम लोग आपके समक्ष क्रियाकाल का जो लास्ट टॉपिक है या क्रियाकाल का जो लास्ट पॉइंट बचा हुआ है, अर्थात हम लोग देखेंगे पंचम क्रियाकाल और षष्ठम क्रियाकाल, साथ ही साथ क्रियाकाल का महत्व के बारे में बात करेंगे। तो अक्सर पेपरों में पूछा जाता है क्रियाकाल किसे कहते हैं या क्रिया क्रियाकाल को परिभाषित करते हुए क्रियाकाल के विभिन्न भेदों को बताते हुए क्रियाकाल का महत्व बताइए, इम्पोर्टेंस ऑफ क्रियाकाल, क्यों क्रियाकाल पढ़ते हैं इसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी है, तो हम उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे कि जो हम लोग के दो इसके स्टेजेज बचे थे, अर्थात vyaktavastha that is called पंचम क्रियाकाल, Bhedavastha that is called षष्ठ क्रियाकाल और छठवीं क्रियाकाल क्या होती है। तो इसके साथ साथ हम लोग क्रियाकाल के महत्व को आज हम लोग जानेंगे। तो आइए देखते हैं कि हम लोग देखते हैं पंचम क्रियाकाल। इससे पहले हम लोगों ने चतुर्थ क्रियाकाल की बात किया था। चतुर्थ क्रियाकाल का मतलब क्या था? तो स्थान संश्रय, स्थान संश्रय, स्थान संश्रय अर्थात दोषों का, दोषों का एक जगह कलेक्ट हो जाना, स्थान संश्रय अर्थात उनको स्थिर हो जाना। तो ये है दोषों का एक तरह से स्थान संश्रय। मतलब चतुर्थ क्रिया काल में हम ये कहेंगे कि पंचम क्रियाकाल का स्थिति कब आएगी, कंडीशंस कब आएगा कि हम इसके बारे में बात करेंगे। तो कहने की जब हम लोग दोष दोष समूर्छना या स्थान संश्रय की जब बात कर रहे थे, अर्थात जब पूर्व रूप की बात कर रहे थे चतुर्थ क्रिया काल के अंतर्गत, जब उस स्टेज तक, उस स्टेज में यदि दोषों की चिकित्सा न की जाए, जो प्रकुपित दोष थे जो कि स्रोतसों में इधर उधर भटक रहे थे और कहीं न कहीं ख वैगुण होने की वजह से जहाँ ख वैगुण था उस जगह पे रुक कर व्याधि उत्पन्न करने में समर्थ थे, अगर उस चतुर्थ क्रियाकाल की कंडीशंस में अगर चिकित्सा न की जाए तो वो व्याधि जो है वो व्याधि और आगे की तरफ बढ़ जाएगी, अर्थात पंचम क्रियाकाल में एंट्री कर जाएगी। जब चतुर्थ क्रियाकाल में हम लोग किसी भी प्रकार की चिकित्सा नहीं करेंगे तो व्याधि अगले स्टेज में, एडवांस स्टेज में आ जाएगी, पंचम क्रियाकाल, that is called Vyaktavastha. हम लोगों ने वहाँ बात किया था कि चतुर्थ क्रियाकाल में जो, जो प्रकुपित दोष होते हैं ख वैगुण की वजह से स्रोतसों में एक जगह रुकते हैं और व्याधि उत्पन्न करते हैं। व्याधि उत्पन्न करने का मतलब वहाँ पर उसके पूर्व रूप के रूप में जाने जाते हैं, उसके जो लक्षण जो होते हैं पूर्व रूप के रूप में जाने जाते हैं। चतुर्थ क्रियाकाल में हम लोगों ने देखा था स्थान संश्रय, Bhedavastha, व्यक्त स्थान, स्थान संश्रय, दोष दोष समूर्छना, इसके बारे में डिटेल हम लोग ने बात किया था। आप उसको दोबारा पढ़ सकते हैं। आइए देखते हैं पंचम क्रियाकाल। तो पंचम क्रियाकाल को हम लोग दूसरा क्या नाम देते हैं, vyaktavastha. तो क्लियर कट है vyaktavastha. तो व्यक्त होना अर्थात चतुर्थ क्रियाकाल में जो लक्षण थे वो पूर्व रूप के रूप में स्थित थे, अर्थात पूर्व रूप अर्थात जो है कि भविष्य में होने वाली व्याधियों को बताने वाले को हम लोग पूर्व रूप कहते हैं। वे लक्षण जो भविष्य में होने वाली व्याधियों को इंडिकेट करे उसको पूर्व रूप कहते हैं। अब ये भविष्य में व्याधि हो चुकी है, अर्थात पंचम क्रिया काल में जो रोग होगा उसके लक्षणों, व्यक्त का मतलब होता है रूप, व्यक्त का मतलब होता है रूप, रूप का मतलब होता है लक्षण। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देनी है कि जो रूप होता है या लक्षण होता है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सामान्य लक्षण, एक होता है विशिष्ट लक्षण। यहाँ पर जो भी व्याधि उत्पन्न हो रही है, जिस व्याधि के हम लोग क्रियाकाल पढ़ रहे हैं, उस व्याधि का जो लक्षण तो उत्पन्न हो गया, इसका मतलब वो लक्षण सामान्य लक्षण होगा। क्योंकि हम लोग देखते हैं कि लक्षण दो प्रकार का होता है, एक सामान्य लक्षण, एक विशिष्ट लक्षण। जो सामान्य लक्षण होता है वो आपका जो है ये कहीं ना कहीं vyaktavastha में व्यक्त होता है। तो सामान्य लक्षण का मतलब समझ लीजिए कि व्याधि के लक्षण आएंगे लेकिन ये नहीं बता पाएगा कि व्याधि वातज है कि पित्तज है कि कफज है कि द्वंद्वज है या सन्निपातज है। सामान्य रूप लक्षण आएंगे, मिले जुले लक्षण आएंगे, लेकिन ये स्पष्ट नहीं होगा कि वातज है, पित्तज है, कफज है। तो ये vyaktavastha की खासियत है। vyaktavastha मतलब व्यक्त मतलब रूप में व्यक्त हो जाएगा, अपने लक्षणों को रिप्रेजेंट करेगा, लेकिन वातज पित्तज कफज अर्थात भेद को नहीं बताएगा कि वातज है, पित्तज है, कफज है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। फिर देखेंगे हम लोग देखते हैं पंचम क्रियाकाल, व्याधि प्रव्यक्तम रूपम व्यक्ति। व्याधि प्रव्यक्तम, जो व्याधि होती है प्रव्यक्त हो जाती है, रूपम व्यक्ति अर्थात व्यक्ति अपने व्यक्ति के रूप में आती है, अर्थात अपने वास्तविक रूप में आ जाती है। सुश्रुत सूत्र 21 पर डल्हण ने कहा है कि अर्थात व्याधि का प्रव्यक्त रूप ही vyaktavastha है, व्याधि का प्रव्यक्त रूप ही vyaktavastha है। अब देखेंगे इस श्लोक पर आचार्य डल्हण ने टीका की है, लेकिन इसका वास्तविक जो श्लोक है सुश्रुत का, ये इसका क्या मीनिंग है हम लोग देखेंगे। तो सुश्रुत ने बोला है 21वें चैप्टर में सूत्र स्थान के, सुश्रुत के अनुसार vyaktavastha व्याधि की वह अवस्था होती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है vyaktavastha, हम लोग पंचम क्रियाकाल की बात कर रहे हैं। vyaktavastha व्याधि की वह अवस्था होती है, हम लोग ने बात किया था कि क्रियाकाल एक एक स्टेजेस है। व्याधि की वह अवस्था है, वह स्टेज है जिसमें दोष दोष समूर्छना के फलस्वरूप, व्याधि के लक्षण या चिन्ह प्रकट होते हैं। तो हम लोगों ने देखा था कि चतुर्थ क्रियाकाल में दोष दोष समूर्छना हो रही थी। अगर चतुर्थ क्रियाकाल में चिकित्सा नहीं की जाएगी तो यही कह रहा कि जिसमें दोष दोष समूर्छना के फलस्वरूप अर्थात दोष दोष समूर्छना होगी तब कहीं जाकर vyaktavastha या सामान्य रूप या पंचम क्रियाकाल का नौबत आएगा, तो उसके लक्षण प्रकट होते हैं। लेकिन ये लक्षण क्या होते हैं, सामान्य ही रहेंगे। देखेंगे जैसे उन्होंने एग्जाम्पल दिया, क्योंकि ये जो जिन्होंने चरक सूत्र सुश्रुत सूत्र पंद्रह जो इक्कीस है वो कहने के व्रण, व्रण से संबंधित है। व्रण का मतलब उंड से संबंधित है। तो उंड में क्या क्या चीज़ें होती है तो उसको बताया। सोफ एग्जाम्पल दिया है, जैसे सोफ, अर्बुद, विद्रधि, विसर्प, ज्वर, अतिसार आदि रोगों के लक्षण पूर्व रूप से दिखाई देते हैं। अब आइए देखते हैं कि जिस अवस्था में प्रत्येक रोग के मुख्य लक्षण प्रकट होते हैं, इस सब बात को थोड़ा सा और क्लियर कट करने की कोशिश कर रहे हैं कि यही सब बातों को और थोड़े से क्लियर करेंगे कि जिस अवस्था में मतलब vyaktavastha या पंचम क्रियाकाल क्या है उसको और अच्छे से समझ लें कि जिस अवस्था में प्रत्येक रोग के मुख्य लक्षण मुख्य लक्षण प्रकट होते हैं और उन लक्षणों के उत्पन्न होने से रोग किसी विशेष नाम से जाना जाता है। मतलब इस vyaktavastha की कंडीशंस में अब रोग का एक नामकरण हो जाएगा। अभी क्या था कि चतुर्थ क्रियाकाल तक किसी जो रोग थे उसका विशिष्ट नाम नहीं पड़ा था, अर्थात नामकरण नहीं हुआ था, लेकिन पंचम क्रियाकाल vyaktavastha में रोग का जो मुख्य लक्षण होता है वो व्यक्त हो जाएगा। जब रोग किसी भी व्याधि का मुख्य लक्षण व्यक्त हो जाएगा अर्थात उपस्थित हो जाएंगे, तब उस रोग को उस विशिष्ट नाम से जाना जाता है। तो ये कह रहा है जिस अवस्था में प्रत्येक रोग के मुख्य लक्षण प्रकट होते हैं उन लक्षणों के उत्पन्न होने से रोग किसी विशेष नाम से जाना जाता है, उस अवस्था विशेष को vyaktavastha कहते हैं। जैसे जैसे यहाँ पर दिया है कि कुछ व्याधियों के कुछ विशिष्ट लक्षण दिए हुए हैं, जैसे मल का निकलना, मल का निकलना अतिसार का विशेष लक्षण है। जैसे पेट फूलना, बिना कुछ खाए पिए ही पेट का भरा भरा सरना, पेट का फूलना आध्मान के लक्षण होते हैं। नेत्र त्वचा का पीलापन अर्थात शरीर का पीलापन हो जाना, ये कामला का लक्षण होता है। और ताप का बढ़ना, शरीर में टेम्परेचर का बढ़ना, बॉडी में टेम्परेचर का बढ़ना, ज्वर का साम-, ये लक्षण होता है। ये सामान्य लक्षण है। तो सामान्य लक्षण का मतलब यहाँ पर अभी ये नहीं बता रहा है कि कौन सा वातज ज्वर है, पित्त ज्वर है, कफ ज्वर है या सन्निपात ज्वर है या द्वंद्व ज्वर है, सामान्य लक्षण की बात कर रहा है। तो इस तरह से हम लोग का vyaktavastha की जो भी स्थिति थी वो क्लियर हो गई। आइए अब बात करते हैं षष्ठम क्रियाकाल। अब षष्ठम क्रियाकाल या षष्ठ क्रियाकाल जिसको हम लोग Bhedavastha भी कहते हैं। अब फिर वही बात आती है कि छठी क्रियाकाल की स्थिति क्यों बनी, क्योंकि हम लोगों ने इसके vyaktavastha की कंडीशंस में हम लोग को जब पता है कि अतिसार हो गया है, मान लीजिए अतिसार हुआ है, उसका मल निकल रहा है, बार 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 मल की प्रवृत्ति हो रही है, अपक्व मल की प्रवृत्ति हो रही है, उस कंडीशंस में भी हम उसकी चिकित्सा नहीं कर रहे हैं। जिन कारणों से ये रोग उत्पन्न हो रहा है, जिन निदानों के सेवन से, जिन कारणों के सेवन से ये व्याधि उत्पन्न हो रही है, अभी भी उस व्याधि का निरंतर निदान सेवन कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो पंचम क्रियाकाल से जो व्याधि होगी छठे क्रियाकाल में एंट्री कर जाएगी। जब छठे क्रियाकाल में एंट्री कर जाएगी तो हम लोग बात करेंगे षष्ठम क्रियाकाल अर्थात Bhedavastha की। हम लोगों ने देखा कि जो Bhedavastha है तो यहाँ स्पेसिफिक नाम है षष्ठम क्रियाकाल का Bhedavastha. तो भेद का मतलब समझ लीजिए, जैसे आपने देखा कि पंचम क्रियाकाल को व्यक्ता बोला है, तो यहाँ पर व्यक्त का मतलब लक्षण या रूप होता है, अर्थात उसके रूप या लक्षण उपस्थित हो गए इसलिए व्यक्त बोला है। लेकिन Bhedavastha का मतलब हो गया कि यहाँ पर जो भी व्याधि होगी उसके विशिष्ट दोषों के अकॉर्डिंग व्याधि का नाम होगा। जैसे अगर अतिसार है तो वातातिसार है कि पित्तज अतिसार है कि कफज अतिसार है या सन्निपातज है या द्वंद्वज, तो कहीं ना कहीं Bhedavastha का मतलब विशिष्ट रूप को रिप्रेजेंट करता है। Bhedavastha अर्थात षष्ठम क्रिया काल में जो व्याधि व्याधि होती है वो विशिष्ट रूप में होती है। विशिष्ट रूप मतलब विशिष्ट लक्षणों के साथ होती है कि व्याधि वातज है कि पित्तज है कि कफज है कि सन्निपातज है कि द्वंद्वज है। इस तरह से हम बात करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं Bhedavastha के बारे में। अब देखेंगे अतः ऊर्ध्वम एतम एषाव अवदृढ़ानाम व्रण भावम आपन्ना नाम षष्ठ क्रिया काल। तो मतलब यहाँ पर उन्होंने जो श्लोक है सुश्रुत सूत्र 21 का व्रण के रेफरेंस में सुश्रुत ने बोला है, तो कहीं ना कहीं व्रण का प्रकरण उन्होंने अकॉर्डिंग उन्होंने व्रण के प्रकरण में ही उन्होंने क्रियाकाल का वर्णन किया है। तो आपको बताना पड़ेगा जब आपका डिटेल में आएगा या लॉन्ग में पूछा जाएगा, तो सुश्रुत ने क्रियाकाल का वर्णन व्रण से रिलेटेड, व्रण की जब व्रण को परिभाषित किया, व्रण से संबंधित जो भी जानकारी देनी थी व्रण से संबंधित उन्होंने क्रियाकाल दिया है। क्रियाकाल के साथ साथ व्रण की बात कही है। तो देखेंगे कि यहाँ पर क्या दिया है, अतः ऊर्ध्वम एतम एशाम अवदृढ़नम, अर्थात ये जो षष्ठम क्रियाकाल की बात हम लोग पंचम क्रियाकाल से ही रिलेटेड बात करेंगे। अर्थात रोगोत्पत्ति की वह अवस्था, षष्ठम क्रियाकाल या Bhedavastha क्या है, रोग उत्पत्ति की वह अवस्था जिसमें व्याधि अनुतीव्र, जीर्ण, असाध्य हो जाती है। तो छठी क्रियाकाल लास्ट क्रियाकाल होती है, अगर इसमें भी चिकित्सा नहीं की जाएगी तो व्याधि असाध्य हो जाएगी। तो फिर भी जब लास्ट स्टेज है तो कहीं ना कहीं व्याधि क्या हो जाएगी, अनुतीव्र, उसका वेग बहुत तीव्र होगा, बहुत ही जीर्ण हो जाएगी। और देखेंगे यहाँ पर जीर्ण की कंडीशंस दिखा रहा है, मतलब पुराना क्रॉनिक डिजीज हो जाएगा अथवा असाध्य हो जाएगा। तो हो सकता है कि इसकी वेग बहुत तीव्र हो या दृढ़ हो, मतलब क्रॉनिक हो जाएगा, या असाध्य भी हो सकता है। छठी क्रिया का लास्ट स्टेज है। देखेंगे इस प्रकार जब शोष, इस प्रकार जब शोष विद्रधि आदि फटकर, तो यहाँ दिया है अतः ऊर्ध्वम एतम दृढ़ानाम। अवदृढ़ का मतलब होता है फटना। अवदृढ़ का मतलब जैसे कोई व्रण है, उंड है, उंड लास्ट स्टेज में क्या होता है, उसमें पस निकलता है, पस निकलने के लिए क्या होता है, वो थोड़ा सा फट जाता है। तो कह रहा है अवदृढ़ का मतलब होता है फटना। तो यहाँ दिया इस प्रकार जब शोष विद्रधि आदि फटकर व्रण व्रण रूप को प्राप्त होते हैं, जब विद्रधि फटेगा तो उसको व्रण बोलेंगे अर्थात उंड बोलेंगे। उंड तभी बोलेंगे जब उसमें वो फटेगा, अर्थात जब जब वो उसका स्किन और जो पस निकलेगा तो उसको हम लोग उंड बोलेंगे। जब इस प्रकार शोष विद्रधि आदि फटकर व्रण रूप को प्राप्त हो जाते हैं तब उसको चिकित्सा का छठा काल कहते हैं। अब देखेंगे कि बहुत समय तक रहने के कारण छठी क्रियाकाल है, इसका मतलब कि जो प्रथम क्रियाकाल संचय से लेकर अब तक यहाँ तक पहुंचा वो व्याधि, तो बहुत समय रहने के कारण रोग दीर्घकाल अनुबंधी हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि किस कंडीशंस में, क्रियाकाल के किस अवस्था में, कौन से भेद में रोग जो है दीर्घकाल अनुबंधी हो जाता है। एमसीक्यू वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक नंबर के प्रश्न के लिए रोग दीर्घकाल अनुबंधी हो जाता है छठी क्रियाकाल अंतिम क्रियाकाल में। इस अवस्था में पहुंचने के कारण रोग जीर्ण हो जाता है। तो जैसा कि जानते हैं कि जब संचय, प्रकोप, प्रसर जब शुरुआत में रहेगा तो रोग क्या होगा, नवीन होगा, लेकिन जब अंतिम स्टेज, स्टेज में पहुंचेगा अर्थात Bhedavastha में पहुंचेगा तो रोग तो जीर्ण होना ही होना है। इस अवस्था में पहुंचने के कारण रोग जीर्ण हो जाता है। यदि इस अवस्था में भी चिकित्सा न की जाए, अगर इस अवस्था में भी चिकित्सा नहीं की जाएगी तो रोग असाध्य हो जाएंगे। तो लास्ट स्टेज है, अगर इसमें भी चिकित्सा नहीं करेंगे तो ये असाध्य होना ही होना है। आइए अब बात करते हैं कि क्रियाकाल के महत्व के बारे में। जैसा कि पता है कि प्रश्न में जब भी पूछता है क्रियाकाल क्या है, व्हाट, क्रियाकाल के और साथ ही साथ क्रियाकाल के महत्व को बताइए, इंपॉर्टेंस ऑफ क्रियाकाल। क्रियाकाल के एक एक स्टेजेस को डिफाइन करना होता है, क्रियाकाल क्या है अर्थात चिकित्सा के अवसर को बताना पड़ता है, साथ ही साथ बताना पड़ता है क्रियाकाल का महत्व, क्यों पढ़ते हैं क्रियाकाल, तो कहीं ना कहीं इसको जानना जरूरी है। जैसा कि जानते हैं कि आयुर्वेद के दो प्रयोजन की सिद्धि, आयुर्वेद के दो प्रयोजन कौन कौन से होते हैं, स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षण, आतुरस विकार प्रश्नम च, इसको इसी तरह से लिखना पड़ेगा। अर्थात स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षण मतलब क्या होगा कि दोष साम्य अवस्था में है। स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षण, किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य स्वस्थ स्वा, कोई व्यक्ति स्वस्थ है, इसका मतलब उसके जो दोष है साम्यावस्था में है। जब दोष साम्यावस्था में होते हैं तो व्यक्ति का स्वास्थ्य बना रहता है। तो यहाँ पर क्रियाकाल के पढ़ने से, क्रियाकाल के जानने से हम लोग ये जान जाते हैं कि इस निदान के सेवन से ये व्याधि उत्पन्न होती है। तो क्रियाकाल जैसा कि जैसा कि नाम है क्रियाकाल है चिकित्सा का अवसर, लेकिन चिकित्सा के अवसर व्यक्ति से पहले कहीं ना कहीं उसको ये पता है कि इस इस चीज़ का सेवन करेंगे, इस निदान का सेवन करेंगे तो ये व्याधि होगी। तो अगर उसको ये ज्ञान है, क्रियाकाल का ज्ञान है कि पर्टिकुलर निदान का सेवन करने से पर्टिकुलर व्याधि भविष्य में उत्पन्न होती है, तो वो उस निदान का सेवन नहीं करेगा। अर्थात जो आयुर्वेद का प्रथम प्रयोजन है स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षण, इसकी सिद्धि हो जाएगी, व्यक्ति स्वस्थ रहेगा और उसी स्वास्थ्य को बनाए रखेगा। दूसरा प्रयोजन है आतुरस्य विकार प्रश्नम च। मान लीजिए कि व्यक्ति ने निदान का सेवन कर लिया, उसे क्रियाकाल का ज्ञान है फिर भी निदान सेवन कर लिया, तो क्या करेगा, आतुरस्य विकार प्रश्नम च। और अगर उसे क्रियाकाल, किसी व्यक्ति को क्रियाकाल का ज्ञान है या किसी वैद्य, किसी व्यक्ति ने किसी वैद्य को क्रियाकाल का ज्ञान है, तो क्या होगा कि वो जो भी उसके पास रोगी आ रहा है, चाहे संचय की अवस्था में, चाहे प्रकोप की अवस्था में, चाहे प्रसर की अवस्था, अर्थात प्रथम से लेकर षष्ठी क्रियाकाल तक आ जाएगा, तो उसकी चिकित्सा करने का प्रयास करेगा। तो उसमें क्या होगा कि अब क्या है, संचय अपहृता दोषा, संचय अपहृता दोषा, अर्थात ये सुश्रुत का रेफरेंस है, इसको लिख लेंगे, सुश्रुत का रेफरेंस है, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा है कि संचय अपहृता दोष, अर्थात दोष जब संचय की ही अवस्था में हो, जब दोष प्रकोप, जब दोष कहने कहीं दोषों का एक तरह से साम्यावस्था डिसबैलेंस होगा, तब कहीं ना कहीं विकार की स्थिति बनती है। अब उस उस कंडीशंस में हम लोगों ने छह स्टेजेस देखे संचय की अवस्था। तो संचय, प्रकोप, प्रसर। अगर संचय की अवस्था है तो क्या होगा, शुरू को पहली स्टेज में अगर अपहृत दोषा अर्थात दोषों को निकाल लिया जाए, अपहृत का मतलब दोष का निर्हरण, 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 ठीक है ना, उसको दोष के जिन कारणों से इसका संचय हो रहा है अगर उन कारणों का निवारण कर ले तो वही चिकित्सा है। संचय अपहृता दोषा अर्थात संचय की अवस्था में दोषों को निर्हरण कर लिया जाए, उनको समाप्त कर दिया जाए, तो लभन्ते न उत्तरम गति, तो जो व्याधि है वो उत्तरोत्तर गति नहीं होगी। जैसा कि हम लोगों ने देखा कि यदि कोई व्यक्ति अगर निदान का सेवन कर रहा है, अर्थात प्रथम क्रियाकाल में दोष संचय हुआ, अब उस निदान काल में अर्थात संचय की अवस्था में चिकित्सा नहीं की गई, वो वैद्य के पास नहीं जाता है, तो जो व्याधि है संचय से प्रकोप की स्टेज में चली जाएगी। तो यही कह रहा है कि अगर संचय की अवस्था में दोषों का निर्हरण कर लिया जाए तो व्याधि की गति जो होती है जो अगले स्टेज में नहीं पहुंचेगी, लभन्ते न उत्तरम गति, अर्थात आगे की गति स्टेज में नहीं जाएगी। लेकिन यदि व्यक्ति निदान का सेवन कर रहा है, संचय की अवस्था में दोषों का निर्हरण नहीं हो रहा है, उस कंडीशन में यदि तू उत्तरासु गति, तो वो नेक्स्ट स्टेज में व्याधि चली जाएगी, संचय से प्रकोप, प्रकोप से प्रसर, प्रसर से स्थान संश्रय, स्थान संश्रय से Vyaktavastha, Bhedavastha में पहुंच जाएगी। तो क्या हो जाएगा, व्याधि क्या हो जाएगा, तू उत्तरासु गति, यदि जो व्याधि है उत्तर गति में चली जाएगी, संचय के बाद के स्टेज में चली जाएगी, तो व्याधि क्या हो सकता है, बलवान होने लगेगा। अर्थात जैसे जैसे आगे बढ़ेगा अलग अलग एक आगे आगे स्टेजेज में व्याधि जो है बलवान हो जाएगा। बलवान हो जाएगा तो डिपेंड करता है किस स्टेज में है। मान लीजिए षष्ठी स्टेज में है तो हम लोगों ने देखा कि यदि समय भी चिकित्सा नहीं की जाए तो रोग असाध्य हो जाएंगे, असाध्य हो जाएंगे, साथ ही साथ दीर्घकाल अनुबंधी हो जाएंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं क्रियाकाल के महत्व से संबंधित और आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।